आज की वीडियो गाइस काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है और आज मैं आपके सामने Indian railway finance corporation limited को लेकर जो भी अपडेट अभी तक आई हैं वो सारी कवर करने वाला हूं। इन अपडेट से क्या 15 जुलाई तक इस कंपनी में जो स्टॉक है उसमें ग्रोथ होगी या नहीं वो हम जानेंगे। क्या ये स्टॉक फिर से दो सौ पच्चीस रुपये को हिट कर पाएगा या नहीं वो भी हम समझने की कोशिश करेंगे। इन्वेस्टर और ट्रेडर किस तरह से इस कंपनी में जगह बना रहे हैं, कितना वॉल्यूम ट्रेड हो रहा है, क्या चल रहा है ओवरऑल, वो सब समझेंगे इस वीडियो के अंदर। देखेंगे कि भाई basically Indian railway finance corporation में क्या हलचल हो सकती है। अभी आप देखेंगे तो लगभग 5.6% के आसपास आज के दिन ये कंपनी बढ़ी है। कल हॉलीडे रहेगा, परसों रहेगा सैटरडे और संडे का, उसके बाद मंडे को मार्केट ओपन होगी तो क्या सिनेरियो क्रिएट होगा उसके बारे में भी समझेंगे। लेकिन आप अगर इस कंपनी का 5 दिन का रिकॉर्ड देखते हैं तो आपको 6% की ग्रोथ देखने को मिलेगी और 12 जुलाई से ये स्टॉक हल्का सा नीचे गिरता हुआ नजर आ रहा है। पूरे एक महीने में कंपनी 21% बढ़ चुकी है और हम कह सकते हैं कि भाई 2 जुलाई से एक स्टॉक कंटिन्यूसली बढ़ा है। 8 जुलाई को एकदम नीचे गिरा था लगभग 9 जुलाई तक, फिर 9 जुलाई से फिर से कंपनी ने तेज़ी पकड़ी है और ये तेज़ी आप देख सकते हैं 12 जुलाई तक कंटिन्यू है। हम कह सकते हैं कि भाई 9 जुलाई से लेकर 12 जुलाई तक स्टॉक ने ज़बरदस्त तेज़ी करी है और 25% के आसपास तक का रिटर्न दिया है। अब देखते हैं कि भाई जो मार्केट है 13-14 को क्लोज रहेगी तो 15 जुलाई के बाद क्या ग्रोथ होती है, क्या न्यूज़ है कंपनी को लेकर। मैं आपके सामने काफ़ी पॉपुलर अपडेट रखूंगा पहले मनी कंट्रोल को लेकर। मनी कंट्रोल क्या कहता है Indian railway finance corporation limited के बारे में, वो समझने की कोशिश करते हैं। दो सौ सत्रह रुपये का स्टॉक है जो मुझे इधर नज़र आता है। मैं थोड़ा सा ही नीचे चलूँगा तो मुझे ये भी देखने को मिलता है कि जो कंपनी का पाइट्रोसिक स्कोर है वो 8 है, यानी ये कंपनी काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है फाइनेंशियली, मजबूत कंपनी हम इसको बोल सकते हैं। और आप सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट इस कंपनी का अगर आप देखेंगे तो आपको नज़र आएगा वॉल्यूम। अभी तक का जितना भी रिकॉर्ड हम देखते हैं पुराना कंपनी का, उसमें सबसे हाईएस्ट वॉल्यूम कंपनी ने आज ट्रेड किया है। 32 करोड़ का वॉल्यूम एक संकेत दिखाता है कि भाई कंपनी में हलचल होगी। 15 जुलाई को कंपनी में काफ़ी बड़ी हलचल होने की संभावनाएं हैं, क्योंकि वॉल्यूम काफ़ी हाई हुआ है और ये वॉल्यूम कंपनी को पॉजिटिव डायरेक्शन में ले जा रहा है। अगर मैं यहाँ पर भी आपके सामने रखूँ इंडियन रेलवे फाइनेंस कॉर्पोरेशन को bse के अंदर, तो आप डिलीवरी परसेंटेज देखेंगे तो 23 या फिर 24% के आसपास है। लिहाजा ये जो डिलीवरी परसेंटेज है थोड़ा कम है, 50% के आसपास होना चाहिए, लेकिन वो नहीं है 50% के आसपास। 32 करोड़ का आपको इधर वॉल्यूम देखने को मिलेगा। नंबर ऑफ वॉल्यूम काफ़ी ज़्यादा है, हम ये कह सकते हैं।
अगर नंबर ऑफ वॉल्यूम ज़्यादा होता है, बत्तीस करोड़ मायने रखता है गाइस। अगर इतना बड़ा number of volume company trade कर रही है, इसका मतलब जो भी इन्वेस्टर्स हैं, जो शेयर मार्केट में निवेश करते हैं, जो ट्रेड करते हैं, उन सबकी नज़र इस कंपनी के ऊपर है। मेजरली लोगों की नज़र है इस कंपनी के ऊपर। अब नज़र रहने से हम कह सकते हैं कि हाई वोल्टिलिटी रहती है कंपनी में। जब ये वोलेटिलिटी शेयर होगा, काफ़ी ज़्यादा हाई वोलेटिलिटी पे रहेगा, तो हम कह सकते हैं कि भाई स्टॉक में एक छोटी सी न्यूज़, एक बड़ी न्यूज़, कंपनी जिस सेक्टर से बिलोंग करती है यानी रेल सेक्टर में कोई भी न्यूज़ आती है तो share price में ज़बरदस्त तेज़ी देखने को मिलती है। अब यहाँ पर हम ये भी ज़रूर देखना चाहेंगे कि भाई कंपनी जिस सेक्टर से बिलोंग करती है उस सेक्टर में अच्छी खासी ग्रोथ होने की संभावना है, यानी कि रेलवे, डिफेंस, फार्मा और IT, ये वो चार सेक्टर हैं जिनको लेकर ऐसे दावे किए जा रहे हैं कि ये तेज़ी से बढ़ने वाले हैं और इन पे फोकस बना के आप रख सकते हैं। हर टेक्निकल इन्वेस्टर या हर फंडामेंटल इन्वेस्टर इन सभी सेक्टर्स की कंपनीज़ के ऊपर नज़र रख रहा है और इन सेक्टर्स में जो टॉप कंपनीज़ हैं उनके share price में ग्रोथ भी अच्छी खासी हो रही है। आप इधर देख सकते हैं एडवांस चार्ट में भी आपको क्लियरली नज़र आएगा कि भाई शेयर बढ़ रहे हैं। तो गाइज़ ये तो अभी तक हमने मनी कंट्रोल पे समझा है। अब मैं एक बार एनएसई का डेटा दिखा देता हूँ, फिर हम कंपनी को लेकर जो भी न्यूज़ होगी, कंपनी जिस सेक्टर से बिलोंग करती है यानी रेल सेक्टर को लेकर जो भी न्यूज़ होगी उनको कवर करेंगे और देखने की कोशिश करेंगे कि भाई इन न्यूज़ से कितना बड़ा इम्पैक्ट पड़ सकता है। अब मैं एनएसई की वेबसाइट पे हूँ और मैंने Indian railway finance corporation limited का स्टॉक ओपन किया हुआ है। दो सौ सोलह रुपये का स्टॉक है, क्लियर नज़र आ रहा है और 5.6% की ग्रोथ कंपनी ने करी है। आज अगर आप इस कंपनी में मॉर्निंग में ही इन्वेस्ट हो जाते तो आपको पाँच परसेंट का रिटर्न मिल जाता। और अगर आप नंबर ऑफ ट्रेड देखेंगे तो आपको एक बात समझ में आएगी, मार्केट क्लोज होते होते कुछ ऐसे इन्वेस्टर थे जो इस कंपनी में इन्वेस्ट किए हुए थे पहले से ही, जिनको हम कंपनी के इन्वेस्टर बोल सकते हैं क्योंकि उनके पास इस कंपनी के स्टॉक हैं। जब मार्केट क्लोज होते होते उन्होंने लगभग चार लाख पंद्रह हज़ार की सेल क्वांटिटी लगा दी, यानी कि चार लाख पंद्रह हज़ार स्टॉक्स को वो सेल करना चाहते हैं दो सौ सत्रह रुपये के प्राइस पे। सिंपल सी बात है, दो सौ सोलह रुपये का स्टॉक है, वो चाहेंगे कि थोड़ा महंगा बिके और हर कोई महंगा ही बेचना चाहता है ताकि उसको प्रॉफिट अच्छे हों। दो सौ सत्रह रुपये पे वो सेल करना चाहता है और चार लाख पंद्रह हज़ार की क्वांटिटी आप इधर देख सकते हैं, सेलिंग क्वांटिटी। ये काफ़ी बड़ी क्वांटिटी हम कह सकते हैं और इसमें मुझे ऐसा भी समझ में आ रहा है कि भाई एक दो इन्वेस्टर का गेम नहीं है, लगभग हो सकते हैं काफ़ी ज़्यादा इन्वेस्टर जो इतनी बड़ी सेल क्वांटिटी लेकर बैठे हैं और वो सेल करना चाहते हैं। यहाँ पर सवाल ये नहीं कि वो सेल करना चाहते हैं और ये भी सवाल नहीं कि भाई क्यों सेल करना चाहते हैं। बात बहुत सिंपल है, क्यों सेल करना चाहते हैं इसके पीछे का रीज़न तो ये कि भाई अच्छा खासा प्रॉफिट बना लिया होगा उन्होंने, अब वो चाहते हैं कि भाई अब इस कंपनी से निकले, अगर शेयर डाउन जाएगा तो फिर एंट्री लेंगे, नहीं तो छोड़ देंगे।
प्रॉफिट अच्छा खासा बना लिया होगा, इसीलिए वो सेल करना चाहते हैं। बट सवाल सबसे इंपॉर्टेंट ये कि कोई खरीदना नहीं चाह रहा। जब कोई खरीदना नहीं चाह रहा इस प्राइस पॉइंट पे तो ये संकेत कंपनी को नेगेटिव दिखा रहा है। अगर कोई बायर्स नहीं है कंपनी में, कोई खरीदने वाला नहीं है, तो फिर IRFC का जो स्टॉक है उसमें अच्छी ग्रोथ नहीं होगी। ग्रोथ जब भी होती है जब बायर्स ज़्यादा एक्टिव होते हैं, हर प्राइस पॉइंट पे स्टॉक को बाय करते हैं। सेलर जो बेचने वाला 217 पे बेच रहा है, 217 पे ख़रीद लिया, कोई 218 पे बेचने आएगा 218 पे ख़रीद लिया, कोई 220 पे बेचेगा 220 पे ख़रीद लिया, तो इससे शेयर प्राइस एकदम बढ़ेगा। अब 217 पे तो बेचने वाले हैं लेकिन ख़रीदने वाला कोई नहीं है, तो ये संकेत अच्छा नहीं हम कह सकते हैं। तो सिनेरियो 15 जुलाई का जो भी रहेगा, स्टार्टिंग में जैसी मार्केट ओपन होगी तो शेयर प्राइस में हल्का सा तो डाउनफॉल आएगा। उसके बाद अगर बायर्स एक्टिव होते हैं या कोई ब्रेकिंग न्यूज़ आ जाती है इन दोनों दिनों के बिटवीन में, यानी शनिवार और रविवार को कोई बड़ी न्यूज़ आ जाती है 13-14 तारीख को, तो हम कह सकते हैं कि भाई बायर्स एक्टिव होंगे तो शेयर प्राइस बढ़ेगा। अगर आप प्री ओपन मार्केट देखते हैं तो भाई प्री ओपन मार्केट तो कहता है कि दो सौ सैंतालीस रुपये तक जा सकता है, बट वो जब ही जाएगा जब ये स्टॉक 206 को क्रॉस करेगा। 206 को ऑलरेडी क्रॉस कर चुका है, 216 पे है, बट अगर ये 220 को हिट कर जाता है तो भाई स्टॉक में तेज़ी हमें देखने को मिलेगी और 220 से 221, फिर सीधा 25, 30 और फिर सीधा दो सौ सैंतालीस तक स्टॉक जाने की संभावनाएं हैं। वहीं अगर नीचे गिरता है, जो कि बहुत रेयर चांसेस बताए जा रहे हैं, क्योंकि एक सौ तिरासी तक तो शेयर अब गिरेगा नहीं, चांसेस बहुत कम है, बहुत ही नेगेटिव न्यूज़ आती है तो हम कह सकते हैं कि गिर जाएगा। लेकिन अगर एक सौ तिरासी पे गिरा तो फिर ये सीधा 165 पे ही रुकेगा। तो ये चीज़ हमें ध्यान रखकर चलनी है। प्री ओपन मार्केट इस तरह का संकेत कर रहा है, क्योंकि आ, हर कोई ना जो ये टारगेट होते हैं एक सौ तिरासी, एक सौ चौहत्तर, एक सौ तिहत्तर, एक सौ सत्तर, एक सौ पैंसठ, ये जो प्राइस टारगेट इसीलिए लगाए जाते हैं क्योंकि इस प्राइस पॉइंट पे सेलर काफ़ी बड़ी क्वांटिटी सेल कर सकते हैं और अगर ऐसा हो रहा है एक सौ तिरासी पे बड़ी क्वांटिटी सेल करेंगे तो स्टॉक सीधा 174 पे ही गिरेगा। तो ऐसी बड़ी बड़ी क्वांटिटी जब सेल होती हैं तो शेयर प्राइस में एक तरह से बहुत ज़्यादा सेलिंग होती है, जिससे कि शेयर प्राइस गिरता है। और ऐसे ही बाइंग के साथ है, अगर स्टॉक एक सौ दो सौ बीस पे चला गया तो बड़ी क्वांटिटी बाइंग होनी स्टार्ट हो जाएगी, बड़े इन्वेस्टर्स की एंट्री होनी स्टार्ट हो जाएगी, जो कि शेयर को दो सौ सैंतालीस तक उठा देंगे। तो ये सिनेरियो हमें फ़िलहाल अभी देखने को मिल रहा है। हिस्टोरिकल डेटा तो कंपनी का बहुत ही पॉजिटिव है, जहां कंपनी छः छः लाख का नंबर ऑफ ट्रेड करती थी, वहां कंपनी तेरह लाख यानी कि अपने से दो गुना, हर दिन से दो गुना कंपनी नंबर ऑफ ट्रेड बढ़ा रही है। और नंबर ऑफ ट्रेड का बढ़ना यानी कि नए इन्वेस्टर की एंट्री होना इस कंपनी में संभव है। जब नए इन्वेस्टर एंट्री लेते हैं तो वो भी कुछ सोच समझ के ही स्टॉक को बाय कर रहे हैं, उन्होंने भी कई न्यूज़ देखी होगी, सेक्टर को देखा होगा और सबसे important part Indian railway finance जैसी कंपनी को देखा होगा।
तो अब हम न्यूज़ को लेकर बात करते हैं। मैं हूँ स्क्रीनर पे, मैंने IRFC का स्टॉक खोला हुआ है। डॉक्यूमेंट्स के अंदर चलेंगे तो कोई भी न्यूज़ देखने को नहीं मिलेगी। जो latest news है वो 28 जून की है, जिसमें जो ट्रेडिंग विंडो उसको क्लोज कर दिया गया है ड्यू टू कुछ इन्फॉर्मेशन आने वाली है, जिन इन्फॉर्मेशन का इम्पैक्ट कंपनी के शेयर प्राइस पे पड़ सकता है, इसलिए ट्रेडिंग विंडो को अभी ही क्लोज कर दिया है। और मुझे ऐसा लगता है कि फाइनेंशियल रिजल्ट की इन्फॉर्मेशन होगी या कोई बड़ा इवेंट या कोई बड़ी न्यूज़ हो सकती है। फिलहाल ज़्यादातर चांसेस फाइनेंशियल रिजल्ट को लेकर ही है। तो हम कह सकते हैं कि कंपनी की तरफ से ऑफिशियली कोई न्यूज़ नहीं है। गूगल में क्या न्यूज़ आ रही है IRFC को लेकर, मैंने न्यूज़ पे ही क्लिक किया हुआ है। गूगल मैंने ओपन करके IRFC स्टॉक सर्च किया, न्यूज़ क्लिक किया, 24 के टाइम फ्रेम पे लगाए तो 24 आवर के अंदर अभी तक कोई भी आया IRFC को लेकर बड़ी न्यूज़ नहीं है। हाँ, सेक्टर को लेकर ज़रूर है कि भाई सेक्टर में तेज़ी आ सकती है। जब से जो बजट आया है, फाइनेंस बजट आया है, उससे रेलवे सेक्टर में बड़ी तेज़ी हमें देखने को मिल सकती है। और जब रेलवे सेक्टर बढ़ेगा तो रेलवे सेक्टर को फाइनेंस करने वाली कंपनी यानी इंडियन रेलवे फाइनेंस कॉरपोरेशन में ज़बरदस्त तेज़ी तो होना संभव ही है। कंपनी के इंपॉर्टेंट रेशोज पे भी नज़र डाल लेते हैं। इतना कुछ जाना है तो ये भी समझना चाहिए कि भाई नेगेटिव क्या-क्या है। सबसे बड़ा नेगेटिव है कि भाई कंपनी कर्ज में डूबी हुई है। Eight point eighty three, eight point thirty eight का डेट टू इक्विटी है, बहुत ज़्यादा कर्ज है। लगभग दो लाख चौरासी हज़ार करोड़ की कंपनी के ऊपर चार लाख बारह हज़ार करोड़ का कर्ज है, तो कर्ज बहुत ज़्यादा है कह सकते हैं। रिटर्न ऑन इक्विटी बहुत कम प्रोवाइड करती है, तेरह परसेंट के आसपास, जब कंपनी इतनी बड़ी है, लगभग तीन लाख करोड़ की होने जा रही है, बट रिटर्न कंपनी तेरह परसेंट का ही प्रोवाइड करती है, जो कम है। यहाँ पर कर्ज ज़्यादा है, रिटर्न ऑन इक्विटी कम है कंपनी का, और इंटरेस्ट कवरेज रेशो भी वन पॉइंट थर्टी टू है, यानी कोई भी बैंक जल्दी से IRFC को लोन भी प्रोवाइड नहीं करना चाहेगा, क्योंकि इंटरेस्ट कवरेज रेशो जो कंपनी इंटरेस्ट देती है, पे करती है लोन लेने के बाद, वो बहुत ही कम है। फोर से तो अबव होना चाहिए, लेकिन वो हमें इधर देखने को नहीं मिलता। सेल अच्छी कह सकते हैं कि लगभग बीस परसेंट के आसपास सेल है, तो सेल तो है अच्छी कंपनी की। बाकी गाइज एक पीएसयू बेस्ड कंपनी के अंदर हम इसको काउंट कर सकते हैं, तो कहीं ना कहीं कंपनी में ग्रोथ तो होने ही वाली है। आपका क्या नज़रिया है इस कंपनी के रिगार्डिंग कमेंट करके बता सकते हैं। और एक सबसे पॉजिटिव बात यही है कि प्रमोटर 86% है, जो कंपनी के अंदर काम करता है, जो मैनेजमेंट है, उसको पता है हमारी कंपनी कैसी है, इसलिए वो 86% इन्वेस्टेड है। बाकी गाइज जो भी अपडेट आएगी कंपनी के रिगार्डिंग वो मैं आपको इसी तरह से शेयर करता रहूँगा। किसी भी तरह का कोई बाय सेल होल्ड रिकमेंडेशन नहीं है, ना ही आपको कोई ऐसी एडवाइस है जिससे कि आपका माइंडसेट चेंज हो या आप किसी भी तरह का कोई मैनिपुलेशन हो, ऐसी कोई एडवाइस हम वैसे भी नहीं देते। जो भी न्यूज़ होगी कंपनी के रिगार्डिंग वो मैं आपके साथ इसी तरह से शेयर करता रहूँगा। वहीं गाइज मिलते हैं किसी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए take care and good bye.